So hi guys, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal and this is Sandeep भैया। और गाइस दो दिन पहले ही मैंने एक वीडियो डाली थी HBTU से रिलेटेड। मैंने बोला था कि HBTU में इस बार सबसे ज़्यादा सीट्स खाली रहने वाली हैं। रीज़न ये है कि एडिशनल राउंड में बहुत सारे लोग बैठ गए थे, पर वो अब पेमेंट नहीं करेंगे पचहत्तर हज़ार का, और मेरी प्रिडिक्शन लगभग शत प्रतिशत सही निकली। मैं तो उस दिन बोला था कि दो सौ से ज़्यादा सीट्स खाली रहेंगी, आज तो तीन सौ से भी ज़्यादा सीट खाली निकल गई। रीज़न ये था कि मैं जब बना रहा था वीडियो तो उस टाइम पर उतने ही लगभग लगभग सीट कैंसिल हुए थे, बाद में मतलब कल जाके और भी ज्यादा कैंसिल हुए, ठीक है। तो काफी अच्छा खासा क्या रहा, मतलब इस बार का वैकेंसी रहा। अगर मैं दिखाऊं एडिशनल राउंड में तो मात्र मात्र तीन सौ चौरानवे सीट्स ही तो खाली थी। एडिशनल में कितनी सीट्स खाली थी? 394 सीट खाली थी। और स्पॉट में क्या है, 343 सीट खाली है। तो इसका मतलब ये है कि अच्छी खासी सीट्स खाली हैं, मतलब काफी ज्यादा सीट्स खाली हैं स्पॉट में। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि भाई साहब अगर आपको HBTU में एडमिशन लेना है तो ये बहुत ही बढ़िया सुनहरा है, golden opportu होने वाली है, क्योंकि बहुत ही लो रैंक तक इस बार एडमिशन होने की संभावना है। रीजन यही है कि भाई साहब number of seats, number of seats देखो कितनी वैकेंट है, तीन सौ तिरालीस, काफी ज्यादा नंबर ऑफ सीट वैकेंट है। पर स्पॉट राउंड होगा कैसे, स्पॉट राउंड में किस रैंक तक वालों को जाना चाहिए, स्पॉट राउंड का कंप्लीट प्रोसेस क्या है, स्पॉट राउंड की eligibility criteria क्या है, ये सब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, सीएससी की भी सीट्स खाली हैं, ऐसा नहीं है कि सीएससी की सीट्स नहीं खाली हैं, IT की भी सीट्स खाली हैं, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, सिविल और मैकेनिकल और केमिकल की भी सीट्स खाली हैं। तो मतलब सीट्स तो तुम देख सकते हो ना, तीन, तीन सीएससी की, चार तुम्हारा IT का, सोलह इलेक्ट्रिकल का, दस इलेक्ट्रॉनिक्स का, केमिकल का बारह, मैकेनिकल का नौ और केमिकल का आठ। तो काफी, अ, काफी ज्यादा सीट्स वैकेंट है। तो अब ये मेरे मन में, बच्चों के मन में सवाल आ रहा होगा कि भैया अगर मुझे पहले ही सीट मिल चुकी है कोई HBTU में तो क्या मैं एलिजिबल हूँ? तो no, you are not eligible for that. ठीक है, एलिजिबल कौन है? सिर्फ वही एलिजिबल है जो अभी तक कोई सीट HBTU में नहीं लिया है, जो ऑलरेडी एडमिटेड है, they are not eligible. हाँ, अगर तुम पहले चॉइस पे, मतलब तुम अगर रजिस्ट्रेशन पहले किए थे तो भी कर सकते हो, और अगर तुम नहीं भी रजिस्ट्रेशन किए थे इससे पहले HBTU में तो भी तुम यहाँ पे क्या कर सकते हो, अभी फिलहाल में अप्लाई कर सकते हो। तो आओ एक एक करके हम सारा प्रोसेस देखते हैं। छह लाख रैंक तक के लिए भी हम बात करेंगे कि क्या पॉसिबिलिटी बनने वाली है, और तुम्हें देख के लगेगा कि हाँ भैया आप तो बहुत ही सही बात करते हो। और HBTU में, और मतलब अभी वीडियो देख के जितने लोग जाएंगे उसमें से बहुत लोगों का बहुत ही पॉजिटिव रिस्पांस आएगा, मुझे पता है। वो आके यही कहेंगे कि भैया मैं लास्ट पॉइंट पे आपकी वीडियो देखा और फाइनली मेरा HBTU में एडमिशन हो गया। ये सिर्फ आज का नहीं है, हर साल ऐसा होता है। ट्रिपल एम में लगभग मैं बोला था कि 3 लाख तक, पिछले बार में बोला था कि 3 लाख भी है तो जाओ पक्का हो जाएगा, और तीन, साढ़े तीन, चार लाख तक वाले भी बच्चे गए स्पॉट में और उनका एडमिशन हो गया। ये 3 लाख रैंक, 4 लाख रैंक बहुत अच्छा रैंक नहीं होता है, बहुत हाई रैंक होता है और इस पे भी एडमिशन हो रहा है। अच्छी बात यह है कि इतने हाई रैंक के बावजूद, मतलब सॉरी इतने लो रैंक के बाद, इतना खराब रैंक आने के बावजूद भी हमें एक डिसेंट से कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है। ये बहुत अच्छी बात है और यही खूबसूरती है एक काउंसलर की कि अगर आपको काउंसलिंग का प्रॉपर नॉलेज है, अगर आपको बहुत सारा इन्फॉर्मेशन, आप बहुत बच्चों में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन बांट रहे हो, जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चे जिनको आइडिया नहीं है उनका भी भला हो जा रहा है। जिनका आइडिया, जिनको ऑलरेडी पता है उनका तो भला वैसे भी होना था, पर दिक्कत उनके लिए होती है जिनको पता नहीं होता है या फिर जिनके पास कोई गार्जियन नहीं है या कोई ऐसा बंदा नहीं है, जैसे बड़े भाई होते हैं, बहुत सारे फैमिली में होते हैं जो हमें सजेस्ट करते रहते हैं कि ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। जिनके पास अगर ऐसा कोई नहीं है तो उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। I am with you, ठीक है, तुम्हारा एडमिशन हो जाएगा। अब चलो मैं इस स्पॉट काउंसलिंग का एक एक करके डिटेल देता हूं कि HBTU में कैसे बैठना है, क्या करना है। सबसे पहले HBTU के लिए टिकट बुक कर लो 14 अगस्त को। 14 अगस्त को तुम्हें पहुंच जाना है कहां पर, 9 पीएम पर, सॉरी 9 एम सुबह मॉर्निंग में ही पहुंच जाना है। कहां पर, राधाकृष्ण, राधाकृष्णन ऑडिटोरियम, अ, अ, राधाकृष्णन ऑडिटोरियम जो ईस्ट कैंपस में है, वहां तुम्हें पहुंच जाना है और वहीं पे तुम्हारी इस बार की काउंसलिंग होने वाली है। 12 बजे के बाद कोई अलाउड नहीं होगा, तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा 9 बजे से पहले ही पहुंच जाना, लेट मत करना, क्योंकि क्या है ना कि पहले जाओ, पहले टोकन ले लो, पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लो, फिर इजीली तुम्हारा एडमिशन हो जाएगा, मतलब इजीली तुम्हारा मतलब प्रॉब्लम नहीं आएगी। अच्छा, जो लोग हमारे Paid Program में हैं उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है, मेरा काउंसलर वहां पे बैठा रहेगा। जब तुम HBTU में स्पॉट राउंड के लिए जाओगे तो मेरा, हमारा जो STBG का एक मेंटर तुम्हें वहां मिल जाएगा, जो पूरे के पूरे काउंसलिंग में, स्पॉट काउंसलिंग में तुम्हारी हेल्प करने वाला है। साथ ही साथ अगर डॉक्यूमेंट में भी कुछ घटे बढ़े तो बोल देना, वो ले आएगा। जो भी होता है, मतलब हमें दौड़ना भागना पड़ता है सेंटर पे जाके, वो सब ज़्यादातर तुम्हें करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारे एक दो कौन से, हमारे एक दो मेंटर हैं जिनको मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, they will be in HBTU, वो तुम्हारी हेल्प के लिए HBTU में रहेंगे। बस तुम बत-, अ, बस तुम्हें जाके अपना परिचय देना होगा कि हाँ संदीप भैया ने भेजा है, I am from STBG। मैं तुम्हारी लिस्ट उन्हें पहले ही भेज दूंगा, तो तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। हमारे तरफ से जो भी सुविधा हो पाएगी, जिस जिस कॉलेज में हमारे मेंटर्स पहुंच सकते हैं वो पहुंच के तुम्हारी मदद करेंगे। इवन ट्रिपल एम यू टी में भी पहुंच के तुम्हारी मदद करने की कोशिश करेंगे, हमसे जो बेस्ट पॉसिबल होगा we will do for you, ठीक है। तो पहला काम क्या था, टिकट बुक करना। दूसरा क्या करना है, पहले से हमें रजिस्ट्रेशन करवा लेना है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा लेना है और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फीस हमें 2500 रुपये पे कर देना है, ठीक है। जिन लोगों ने, जिन लोगों को पहले सीट मिली हुई है वो लोग अलाउ नहीं है, वो लोग अलाउड नहीं होंगे। एलिजिबिलिटी वही है 55% फॉर जनरल और बाकी एस सी एस टी के लिए 50% का, और रजिस्ट्रेशन 7 से 12 के बीच में ही कर लेना है। ऐसा है कि 7 से लेके 12 अगस्त के बीच में तुम्हें रजिस्ट्रेशन कर लेना है, and this is very important. Registration करके ही जाना है, ऐसा नहीं कि मतलब you are waiting कि ओ हो आ, हम वहां जाके रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन हमें पहले ही कर लेना है और डोमिसाइल लेके जाना है जिन लोगों ने ट्वेल्थ बाहर से करा है। आउट ऑफ, अगर आप आउट ऑफ यूपी से हो, आउट ऑफ यूपी से हो मतलब सॉरी आप यूपी के हो लेकिन ट्वेल्थ अगर आपने आउट ऑफ यूपी से किया तो आपको क्या करना पड़ेगा, डोमिसाइल लेके जाना है, ये जरूरी है, तभी आपको स्टेट का कोटा मिलने वाला है। बाकी अभी मैं आगे इसको एक्सप्लेन करता हूं एक एक बात। अच्छा, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहूंगा कि HBTU का डेट जब से बढ़ के फोर्टीन्थ हुआ है, बच्चे बड़ा घबरा AKTU का डेट जब से बढ़ के फोर्टीन्थ हुआ है, बच्चे थोड़ा सा घबरा रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि एच AKTU में क्लासेस अभी कब से स्टार्ट होंगी। तो भाई तुम ये मान के चलो पूरा सितंबर तुम्हारा जाने वाला है, पहली बात। हो सकता है कि थोड़ा सा एक्सटेंड भी हो जाए, तो पूरा का पूरा सितंबर जाने वाला है। हो सकता है अक्टूबर में जाके स्पॉट काउंसलिंग हो, ऐसा पॉसिबिलिटी है, लेकिन सितंबर सितंबर तुम मान के चलो। अब सवाल ये है कि यार प्राइवेट कॉलेज वाले तो क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, हमारा क्या होगा? क्या सारे प्राइवेट की सीटें अगर भर गई हैं तो हमें क्या जैसे सेकेजी काइट या जितने भी अच्छे कॉलेजेस हैं उसमें सीट मिल पाएगी कि नहीं? तो मैं तुमसे बता दूं कि देखो, प्राइवेट वाले चाहे जितना भी कह लें कि हमारी क्लासेस स्टार्ट हो गई है, हमारी सीट्स भर गए हैं, ये सब तुम कहने दो, पचासी परसेंट सीट जो है AKTU के लिए रिजर्व है, पचासी परसेंट सीट जो है AKTU के लिए रिजर्व है, तो तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, आराम से तुम्हारा एडमिशन हो जाएगा। It's not a big deal कि तुम्हारा एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि सीटें भरी ही नहीं है। जो सीटें भरी हैं वो मैनेजमेंट कोटा की सीटें भरी हैं, काउंसलिंग वाली सीटें अभी भी वैसी ही हैं और वो AKTU के थ्रू ही भरी जाएंगी। अगर तुम्हें काउंसलिंग का बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं है, बहुत ज़्यादा पता नहीं है कि काउंसलिंग कैसे होगा, काउंसलिंग के लिए अगर तुम्हें एक मेंटर चाहिए तो you can buy our program. हम तुम्हारी पूरी की पूरी मदद करेंगे और हम तुम्हारी चॉइस फिलिंग से लेके तुम्हारे हर एक डाउट्स को क्लियर करेंगे और तुम्हें एक पर्सनल मेंटर भी दिया जाएगा AKTU में, ताकि तुम अपने सारे सवालों का जवाब ले पाओ उससे जो भी तुम्हारे मन में है। क्योंकि यूपी में जो कॉलेजेस है ना यार, 600 प्लस कॉलेजेस हैं, तो हमें और सारे कॉलेज हमारे मतलब के भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे रीजंस में बहुत रद्दी रद्दी से मुझे लगता है कि कॉलेजेस खुले हुए हैं। हमें वहां जाने से बेटर हमें या तो ड्रॉप ले लेना चाहिए या फिर हमें कहीं रेपुटेटेड से कॉलेज में जाके पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो वो उनके चक्कर में पढ़ने के बजाय हमें कैसे चॉइस फिलिंग करना है, कैसे कॉलेज शॉर्टलिस्ट करना है, इन सब का information I will tell you in my videos. और तुम चाहो तो हमारा प्रोग्राम भी बाई कर सकते हो S T B G academy app से। अगर तुम्हें हमारा प्रोग्राम बाई करना हो तो S T B G academy app download कर लेना, S T B G academy app download कर लेना और वहां से जाके प्लान बाई कर लेना। सेट टाइम बाउंड गोल या दूसरे ऐप से नहीं करना है, तुम्हें हमारे न्यू वाले ऐप से ही प्लान जाके बाई करना है। प्लान सिर्फ और सिर्फ कितना है, पच्चीस सौ रुपए का है। और अगर तुम HBTU के स्पॉट में बैठ रहे हो तो चौबीस सौ निन्यानवे में भी तुम जा सकते हो। HBTU में भी तुम्हें एक पर्सनल मेंटर मिल जाएगा जो तुम्हारे स्पॉट के लिए तुम्हारी मदद करने वाला है। ओके गाइस, चलो हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला काम है हमारा रजिस्ट्रेशन कर लेना HBTU में। अगर हम HBTU में बैठना चाहते हैं तो रजिस्ट्रेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। 2500 का नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन होने वाला है और रजिस्ट्रेशन जो तुम्हारा है ERP वाले वेबसाइट से होगा, ठीक है। W W W dot E R P dot S T B G dot, sorry, H B T U dot C O dot in पे जाके हमें रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से कुछ नहीं करना है, डॉक्यूमेंट सारे बनवा लेने हैं, इसका प्रिंट आउट, jee main का रैंक कार्ड, ये चीज़, ट्वेल्थ का, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट। अगर हम कोई कैटेगरी, अगर तुम कोई कैटेगरी क्लेम कर रहे हो जैसे S C, S T, O B C, तो तुम्हें ये सब कैटेगरी का नया वाला बनवा के लेके जाना है 1 अप्रैल के बाद का। फिर डोमिसाइल सर्टिफिकेट, अगर तुमने ट्वेल्थ अदर स्टेट से किया है तो डोमिसाइल इज मैंडेटरी, ठीक है। अगर कोई गैप है तो उसका एफिडेविट बनवा के लेके जाना, आधार कार्ड, दो पासपोर्ट साइज फोटो और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट विद दो सेट ऑफ फोटोकॉपी, कम से कम 4 सेट ऑफ फोटोकॉपी करवा लेना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का, और पासपोर्ट साइज 4 फोटो ले लेना, ठीक है। 2 मांगे हैं लेकिन 4 ले लेना, क्या ही जा-, क्या ही जाता है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स ले लेना। सबसे पहले तुम्हें 7 से लेके 12 के बीच में क्या करना है, रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद से क्या करना है, सिंपल ये सारे डॉक्यूमेंट्स बनवाने हैं और उसके बाद 14 का टिकट करवा लेना है HBTU कानपुर के लिए। लेकिन वो करने से पहले तुम्हें पहले इसको एक नज़र देखना होगा। एक नज़र क्या देखना होगा भैया, एक नज़र ये देखना होगा कि क्या हमारे मतलब की कोई ब्रांच है कि नहीं है। क्योंकि अगर तुमसे दिखाऊं ना तो बायोटेक्नोलॉजी की ऑलमोस्ट सारी सीटें खाली हैं, फूड में भी ऑलमोस्ट सारी सीटें खाली हैं, कोई ले नहीं रहा है। लेदर टेक्नोलॉजी में 27 सीटें खाली हैं, ठीक है। ऑयल टेक्नोलॉजी में 45 सीट्स खाली हैं और पेंट में 41 सीट्स खाली हैं और प्लास्टिक में 44 सीट्स खाली हैं। तो यहाँ पर तो ऑलमोस्ट सीटें खाली हैं भाई, यहाँ पर तो ऑलमोस्ट सीटें खाली हैं। तो क्या हमें इसमें जाना चाहिए, पहला सवाल। दूसरा सवाल ये है कि सर ये जो रैंक दिया हुआ है इसका क्या मतलब है। तो ये जो रैंक दिया हुआ है इसके बारे में भी अभी मैं तुम्हें एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले मैं तुम्हें अच्छे से प्रोसेस समझा लूं, then I will tell you about this, ठीक है। तो पहले तुम प्रोसेस समझ लो सारा, उसके बाद हम लास्ट में उसकी बात कर लेंगे जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वहां जाने के बाद क्या करना है, सबसे पहले जैसे तुम फोर्टीन को वहां पहुंचे तो सबसे पहले क्या करना है, रिपोर्ट करना है राधा कृष्ण ऑडिटोरियम में 9 बजे, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ किसी गार्जियन के साथ तुम वहां पहुंचो, गार्जियन नहीं भी है तो अकेले चले जाओ, ठीक है, अगर गार्जियन नहीं जा सकते हैं तो। उसके बाद से क्या करना है, सबसे पहले तुम्हें अटेंडेंस वहां मार्क करना होगा और टोकन कलेक्ट करना होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वो जो हमारा मेंटर है ना, जो वहां पे है वो सारा तुम्हें करवा देगा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, move to department of computer science engineering and document verification. उसके बाद तुम्हारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद 2 बजे के बाद से सीट अलॉट होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है, सीट अलॉट होना स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद से क्या करना है, candidate has to present in person for seat allotment, और अगर तुम एब्सेंट रहते हो तो तुम्हारी सीट कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। एक एक करके सीट अलॉट होता जाएगा, नाम बोला जाएगा और सीट अलॉट होता जाएगा। तुम्हारा मान लो अगर नाम बोला गया और तुम नहीं आते हो तो तुम्हारा सीट माना जाएगा कि तुम्हारा सीट कैंसिल माना जाएगा, ठीक है।
अब जब तुम वहां पहुंचोगे तो एक लाख पैंतीस हजार का तुम्हें क्या करना पड़ेगा भाई साहब, डीडी बनवा के ले जाना पड़ेगा। डीडी बनवा के ले जाना पड़ेगा एक लाख पैंतीस हजार का। किसके फेवर में? इसके favour of finance controller HBTU Kanpur, payable at Kanpur और कैश एट द काउंटर, ठीक है। या तो तुम डीडी ले जाओ या कैश काउंटर से पे कर दो, हालांकि लोग डीडी बनवा के ज़्यादातर लेके जाएंगे। तो जैसे तुम्हें करना हो वैसे करके जाओ। अब बात ये आती है कि अगर नहीं पहुंच पाए या लेट पहुंच पाए तो जो सीटें बची रहेंगी उसी पे तुम्हें कंसीडर किया जाएगा। तो ये सारी बातों को ध्यान रखना है। तो तुम्हें सिंपल वहां रिपोर्ट करो, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाओ, फिर तुम्हारा नाम बोला जाएगा। नाम जब बोला जाएगा तो तुम्हें पेमेंट करना है और सीट लेना है, खत्म। जब तक तुम्हें कोई सीट नहीं मिलेगी तब तक तुम्हारा कोई पेमेंट नहीं लगने वाला है। तो कुल मिला जुला के क्या है कि ज्यादा से ज्यादा हमारा पच्चीस सौ जाएगा, उसके बाद कुछ भी एक भी रुपए, एक सिंगल रुपए भी नहीं जाने वाला है अगर सीट नहीं मिलती है तो। हाँ, आने जाने का खर्चा लग सकता है। तो एक काम करो, तुम जाओ, ज्यादा ज्यादा जो खर्चा होगा घूम फिर के आ जाना। अगर सीट नहीं मिली तो तुम मान लेना कि तुम एक दिन कानपुर घूमने गए थे, और अगर सीट मिलती है तो फिर क्या ही दिक्कत है यार, वही तो हमें चाहिए था। अब बात करते हैं कि ये क्या है, ठीक है, ये रैंक्स क्या है। तो ये पहले बात तुम समझो, ये ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब चूंकि मामला क्या है, मामला जो है वो कुछ ऐसा है कि इन्होंने लगा दिया एक तरीके से, ठीक है, एक तरीके से कि आ, जिन बच्चों की इनका जो कहना है, पहले कहना जो इनके कथन है उसको समझो। इनका कहना है कि ओपन में तीन सीट खाली है सीएससी की, लेकिन यहां वही लोग अप्लाई करेंगे जिनकी रैंक चौबीस हजार से बेटर है, उन्हें ही अप्लाई करना चाहिए जिसकी रैंक चौबीस हजार से बेटर है। अब क्या है कि इस चीज से मैं बहुत ज्यादा संतुष्ट नहीं रहता हूं, क्योंकि क्या है कि मान लो आपके कॉलेज में बेटर बच्चे नहीं पहुंच पाए, उस केस में क्या, उस केस में आपको क्या करना चाहिए, सीट उन बच्चों को देना चाहिए जिन बच्चों की रैंक इससे खराब है। ऑब्वियसली अगर बच्चा नहीं आता है, मान लो कोई बाईस हजार चौबीस हजार रैंक वाला बच्चा ही नहीं आ रहा है, तो क्या करोगे, सीट खाली तो नहीं जाने दोगे ना। हालांकि मैं देखता हूं कि हर बार एच में कुछ सीटें खाली रह जाती हैं, जो कि बिल्कुल भी मतलब वो नहीं होता है, क्योंकि यार गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी ऐसा तो नहीं करना चाहिए। बट जो भी हो आप क्या ही कर सकते हैं, जो सिस्टम है वो सिस्टम है, तो इसमें ज़्यादा मैं टिप्पणी नहीं करूंगा वरना बवाल हो जाएगा। बट हाँ, इनका कहना ये है कि अगर किसी को आईटी चाहिए और वो ओपन कैटेगरी से, जनरल कैटेगरी से, ठीक है, तो उसे क्या करना होगा, उसकी रैंक पैंतीस हजार इससे ज़्यादा होनी चाहिए, पैंतीस हजार तीन सौ इकतीस से बढ़िया होनी चाहिए, मतलब इससे बढ़िया वाला। इलेक्ट्रिकल चाहिए तो बावन से बढ़िया होना चाहिए, ईटी चाहिए तो चौवालीस हजार से ज़्यादा होना चाहिए, सिविल चाहिए तो इतना होना चाहिए, मैकेनिकल चाहिए तो इतना होना चाहिए, केमिकल चाहिए तो इतना होना चाहिए। ओबीसी में इन्होंने बोला इलेक्ट्रिकल के लिए इकहत्तर होना चाहिए, ईटी चाहिए तो इतना होना चाहिए, सिविल के लिए एक लाख सत्रह होनी चाहिए, मैकेनिकल के लिए नाइन्टी फाइव होनी चाहिए, केमिकल के लिए एक लाख बीस हज़ार होना चाहिए। अच्छा, ये देने से फ़ायदा क्या हो गया? ये देने से पहला फ़ायदा बच्चों को हुआ कि उन्हें पता चल गया कि चलो सीएससी ये लोग कहाँ तक देने वाले हैं, क्योंकि मोटा मोटी इसी इससे पहले वाले को अगर बुला रहे हैं तो इसका मतलब इसी रैंक तक देंगे, सिंपल बात है। अगर मेरी रैंक चालीस हज़ार है तो सीएससी नहीं मिलने वाली है। तो बच्चे जो है ना, जो सीएससी के चक्कर में यहाँ आते, अब वो नहीं आएंगे, उनका फायदा हो गया।
लेकिन इन्होंने प्रतिबंध जो लगाया है तुम देखो सिर्फ अपने अच्छे ब्रांचेज में लगाया है, मतलब जहाँ बच्चे जाते हैं। अच्छा, जिन ब्रांचेज को कोई पूछ नहीं रहा है उस पर कोई इन्होंने नहीं लगाया है, यहाँ पे कुछ भी नहीं लगाया है, क्योंकि इन्हें पता है कि यहाँ तो वैसे भी कोई नहीं आ रहा है, सीट्स तो हमारी वैसे भी खाली जा रही हैं, तो आओ कोई भी ले लो। तो अगर तुम्हारी रैंक 4 लाख है, 3 लाख है, 5 लाख भी है, तो तुम यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हो, no one will say anything. कोई यहाँ पे कुछ नहीं कहने वाला है कि भाई आ, आ, आपका एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो थोड़ा लो रैंक अगर भी है, अगर तुम्हारी लो रैंक भी है तो तुम यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हो। लेकिन इससे ऊपर वाले के लिए इन्होंने <laughs> काफी अच्छा खासा प्रतिबंध लगा रखा है कि इससे बेटर रैंक वालों को अप्लाई करना चाहिए। तो ये चीज है। तो इसका मामला तुम्हें समझ में आ गया होगा कि ज्यादातर अगर किसी को केमिकल चाहिए तो जनरल में 78,000 के आसपास रैंक होनी चाहिए और ओबीसी में 1,20,000 के आसपास रैंक होनी चाहिए, मतलब इससे बढ़िया ही होनी चाहिए, तभी ज्यादातर चांस है कि ये लोग देंगे। बाकी अगर मान लो कोई बच्चा नहीं पहुँच पाता है तो अब इनके ऊपर डिपेंड कर रहा है कि उसके बाद वालों को देते हैं या सीट ही खाली जाने देते हैं, हो सकता है, ठीक है। तो ज़्यादा जहाँ की मुझे आइडिया है कि सुनने में तो यही आता है कि सीटें खाली जाती हैं, बट जस्ट लीव that, ठीक है। बट प्रोसेस क्या है कि अगर तुम्हारी रैंक कुछ भी है तो ये लोग कुछ भी इन जो लोअर ब्रांचेज हैं इसमें एडमिशन देने के लिए रेडी हैं, और जो इनकी अच्छी ब्रांचेज हैं वहां पे एडमिशन देने के लिए ये लोग रेडी नहीं है, उसके लिए इन्होंने प्रतिबंध लगा रखा है। अभी ऐसी पार्शियलिटी क्यों है ये HBTU वाले जाने कि मतलब एक ऐसा क्या है, क्योंकि मेरे नज़र में मेरा मानना है कि सब ग्रेजुएशन की डिग्री देंगे, सब इंजीनियरिंग की डिग्री देंगे, तो सबकी वैल्यू सेम है। हाँ, ये हमने बना रखा है कि कंप्यूटर साइंस बहुत अच्छा ब्रांच है, ऑयल टेक्नोलॉजी खराब ब्रांच है, तो चूंकि वैल्यू सबकी सेम है तो भाई ऐसे मतलब पार्शियलिटी नहीं करना चाहिए ब्रांच ब्रांच में कि हम सीएस सिर्फ उसी को देंगे जिसकी 20,000 रैंक है, ऑयल टेक्नोलॉजी हम किसी को भी दे सकते हैं, 8 लाख रैंक है तो भी ले जाओ, 10 लाख रैंक है तो भी ले जाओ, लेकिन हम सीएस ऐसे नहीं देंगे। ये तो पता नहीं क्या है, अब उनकी महिमा वही जाने, नो ऑफेंस, बट ठीक है। अ, वैसे तो HBTU बहुत ही अच्छा और रेपुटेटेड कॉलेज है, बहुत ही शानदार कॉलेज है, तो ठीक है, you can apply here. अब इन ब्रांचेज में जाना है कि नहीं जाना है, you have to decide. इनका प्लेसमेंट कैसा है इस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, तो मैं इस पे ज्यादा कमेंट नहीं करूंगा, ठीक है। बाकी इसमें मान के चलो लकाई 2-3 लाख रैंक तक आराम से एडमिशन हो जाएगा, सारा प्रोसेस मैं समझा दिया। बाकी अगर तुम लोग मेरे Paid Counseling Program में हो तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आज शाम को एक मीटिंग रहेगी, जरूर आ जाना HBTU से रिगार्डिंग। और अगर तुम अनपेड में हो तो हमारी वीडियो ही काफी है तुम्हारे लिए, ये देख के भी तुम समझ जाओगे, कोई मसले वाली बात नहीं है। और कोई कुछ अगर पॉइंट रह गया हो तो तुम मुझे बता देना, I will tell you, मतलब सारा कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।